देव महाराज की सत साहेब। सदगुरु की प्यारी सत्संग जी, परमपिता परमात्मा की बड़ी रहमत होती है तब जाके सत्संग और संतों की वाणी सुनने का प्यारा अवसर मिलता है। सदगुरु की प्यारी सत्संग जी, बड़ी प्यारी बाणी गाई जा रही थी, नुगरा मत मिलियो और चाहे पापी मिलो हजार, एक नुगरा के शीश पे लख पापी का भार। संतों ने निंदा की, निंदक और नुगरा से बचने के लिए बार बार कहा है। जो मालिक के नाम की बंदगी सिमरन नहीं करते, जो ईर्ष्या द्वेष और निंदा में ही लगे रहते हैं, वो जानते नहीं हैं कि निंदा करने का कितना बड़ा पाप के भागी आप बन रहे हैं। जो किया नहीं उसके आप बन रहे हैं। स्वामी नित्यानंद दयाल अपनी वाणी में फरमाते हैं, निंदा सा पातक नहीं इस दुनिया के बीच, धर्म धर्म छेड़े नहीं पाप पाप ले खींच। के निंदा के समान कोई पातक नहीं है, दोषी नहीं है, पापी नहीं है। और वो क्या करता है निंदक, दूसरे की निंदा में लगा रहता है। बहुत से लोगों की तो ऐसी हैबिट हो गई है, ऐसी आदत हो गई है कि जब तक निंदा ना करें नींद ना आए, खाना हजम ना हो। जबकि निंदा करने वाला व्यक्ति बहुत बड़े पाप का भागी बन जाता है। मैंने कई बार आपके बीच में एक छोटा सा उदाहरण दिया है कि एक राजा ने के मन में ख्याल आया कि 100 ब्राह्मणों को प्रसाद करवाया जाए। तो राजा ने हलवाई बुलाया, ऑर्डर दिया कि जाओ 100 ब्राह्मणों के लिए प्रसाद तैयार करो। सदगुरु के प्यारी सा संग जी प्रसाद तैयार कर रहा था हलवाई, ऊपर से सांप जा रहा, बाज सर्प को लेके जा रही थी और सर्प ने फुंकार मारी और वो जहर आकर के उस खुले कढ़ाई में आके गिर गया। हलवाई को पता नहीं, राजा को पता नहीं कि भोजन में जहर मिल गया है। ब्राह्मणों को जब प्रसाद करवाया तो उनकी मौत हो गई। उनकी मौत हुई, फाइल जो है धर्मराज के पास पहुंची है। धर्मराज ने देखा राजा दोषी नहीं है, हलवाई भी दोषी नहीं है, सर्प भी दोषी नहीं है, चील भी दोषी नहीं है, लेकिन 100 ब्राह्मणों की मौत हो गई है, सजा किसको दे? बड़ा विचारणीय विषय, सजा किसको दी जाए? राजा भी दोषी नहीं, हलवाई भी दोषी नहीं, सर्प भी दोषी नहीं, चील भी दोषी नहीं, तो फिर दोषी कौन है? जब इस बात के ऊपर गहराई से मंथन किया, वो फाइल को रख दिया कुछ टाइम के लिए। तो कुछ दिन के बाद उस नगरी में फिर ब्राह्मण आए और उन ब्राह्मणों ने राजा का महल पूछा। तो एक महिला ने कहा, हे ब्राह्मण देवता, ये राजा खाने में जहर मिला के मार देता है ब्राह्मणों को। धर्मराज के पास उसकी फाइल पहुंची। धर्मराज ने कहा, दोषी तो मिल गया है। पूछा, महाराज इसको दोषी, ये कैसे दोषी? इसने तो पाप किया ही नहीं, ये थी भी नहीं वहां। नहीं थी, पर इसने निंदा तो की है, निंदा की है और इस दोष की सजा इसको मिलेगी। जाओ, इसको 100 ब्राह्मणों की जो सजा होती है वो दी जाए, जो मौत की सजा होती है वो दी जाए। अब देखिए, ब्रह्म हत्या का दोष जीव को, प्राणीवध का दोष जीव को बड़ा भारी दोष होता है। प्राणीवध करने वाला जीव कभी मुक्त नहीं होता है, कभी मुक्त नहीं होता है। महाराज जी तो मांसाहार पे, नशे पे, अंडे पे खूब जोर दे के कहते हैं, लेकिन ये मानव जीव के स्वाद के अधीन होकर के खाता है, अपने स्वाद के लिए खाता है, सोचता है ताकत मिलेगी, ऐसा होगा ऐसा होगा, पर उसको ये पता नहीं इसका हिसाब जब मालिक के दरबार में लिया जाएगा क्या देगा। जोर जुल्म जो किया लिखा जाए दरबार, खूनी करके पकड़े पड़े गजब की मार। जो भी काम आप कर रहे हैं वो दरबार में लिखा जा रहा है और एक दिन आपने उसका हिसाब तो देना पड़ेगा। सबके साथ बनी है, सबने भोगना पड़ेगा। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन धृतराष्ट्र ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, भगवान मैं 100 जन्मों की जानता हूँ, मैंने ऐसा कोई भी कर्म नहीं किया जिससे मुझे अंधा होना पड़ा।
तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, 108वें जन्म के ऊपर विचार करके देखना, आपने एक पक्षी की आंख फोड़ी थी। 108 जन्म के बाद धृतराष्ट्र ने अंधा होना पड़ा। सदगुरु की प्यारी सा संगत जी, आज हम घर में परिवार में जैसा व्यवहार करते हैं माता पिता सास ससुर के साथ, उसका जब परिणाम आएगा, अच्छा या बुरा फल से कोई नहीं बच सकता है। आज हम निंदा करके, द्वेष करके, कपट करके, बेईमानियां करके राजी तो हो रहे हैं, लेकिन उसका परिणाम तो एक दिन आएगा। आपने देखा है जब सूर्य निकलता है, और सूर्य निकलता है तो पेड़ की छाया पश्चिम की ओर होती है, और जब सूर्य ढलता है तो उसी पेड़ की छाया पूर्व की तरफ होती है। देर सवेर एक दिन व्यक्ति के सामने वो कर्म आ ही जाता है। ये ढलती फिरती छाया हरियाणा में कहते हैं, भाई कभी अभिमान, अहंकार, द्वेष मत करना। ये मानव चोला मालिक के नाम की बंदगी करने के लिए, मालिक के नाम का सिमरन करने के लिए, मालिक का शुक्रगुजार करने के लिए दिया है। ये मानव चोला बार बार नहीं मिलता है। आप नज़र दौड़ा के देखना, हमरे देखत चले गए बैरी मित्र नेक, एक दिन हम भी जाएंगे। यहाँ देखते देखते कितने लोग गए हैं, मित्र, भाई, बंधु, गोती, नाती, सखा, संबंधी, कितने लोग चले गए हैं। क्या कोई वापिस आया है? अपने अंतर में विचार करके देखिए, कोई भी वापिस नहीं आया है। और एक दिन हमने भी जाना पड़ेगा। जो जन्म्या सो आया मरण में सभी मौत का भोग, आपे को भी मरना होगा, किसका मनावे सोग। भैया आपने स्वयं ने भी जाना पड़ेगा, क्योंकि जिन्हें जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है। अटल सत्य है कि एक दिन जाना है। फिर इस जाने जाने में बड़ा फर्क है। एक सिंहासन बैठ चले, एक बंद चले जंजीर। एक सिंहासन पे बैठ के जाए, जन्म मरण के से छूटे, काल का जाल से कोई बचे, और एक जंजीरियों में बंद के जाए, जन्मे मरे, मरे फिर जन्मे, बेड़ियों में बंद के जाएगा तो उसका यही हाल होगा। और इससे बचने के लिए क्या है? स्वामी नितानंद दयाल कहते हैं, भजन कर भजन कर जीवना सहल है। भाई भजन करो।
मालिक को याद करो, आपका जीवन सहज हो जाएगा, आपका जीवन सरल होगा, आनंदित होगा, सुखमय आपका जीवन होगा। अगर आपके पल्ले, आपके पास मालिक के नाम की दौलत है। श्वास तो रोज रोज खत्म होते जा रहे हैं। जितनी चाबी भरी राम ने उतना चले खिलौना, जितनी परमपिता परमात्मा ने श्वासों की चाबी भरी है, ये शरीर रूपी खिलौना तो उतनी देर ही चलेगा, और एक दिन चाबी खत्म और श्वास भी खत्म, शरीर डेड पड़ा रहेगा और फिर इस शरीर से कोई भी प्यार करने वाला नहीं होगा। बस इतना सा है। जिसने सब तज चालना सो क्यों करे गुमान, फिर अभिमान क्यों करते हैं। और इस महल के भीतर वो दौलत छिपी है जिस दौलत को पाके आप सदा के लिए निहाल हो सकते हैं। महल की खबर क्यों नहीं लेता, दरून बीच दीदार है अलख का, मान रे मान मैं क्या कहता, बंदगी किया कर रिंदगी छोड़ दे, ईर्षा द्वेष की बान भूंडी, लाख का महल मिल जाएगा खाक में, पाक के मिले बिन कहाँ गोंडी। ये लाखों की उपमा दी है इस शरीर को, जबकि लाख की दौलत देने से ये श्वास भी नहीं मिलता है। विचार करके देखना, क्या किसी बड़ी दौलत के बदले ये श्वास मिल सकता है? अपनी अंतरात्मा से पूछो, जवाब आएगा कि नहीं, दुनिया की किसी दौलत के बदले श्वास नहीं मिलता है। जमीन के बदले, जायदाद के बदले, दौलत के बदले ये श्वास नहीं मिलेगा। कहता हूं, कह जाता हूं, कहूं बजा के ढोल, एक श्वास जो खाली जात है त्रिलोकी का मोल। एक श्वास तीन लोक की दौलत के बदले भी नहीं मिल सकता है। और ये रोज रोज मोल लगाया कि तीन लोक के बदले नहीं मिलेगा भी नहीं। महाराज ढोल बजा के कह रहा हूं, इतना कीमती है श्वास, लेकिन हम समझते नहीं, हम जानते हैं, मानते नहीं। जानते तो हैं एक दिन जाना पड़ेगा। जो बचपन था बीत गया, जवानी आई, जवानी भी नहीं ठहरेगी, वृद्ध अवस्था आएगी, और जो वृद्ध अवस्था आएगी वो भी नहीं ठहरेगी, मौत भी आएगी। क्योंकि जो यहाँ मिला है वो यहीं भी छुड़ेगा। शरीर भी यहीं मिला है, ये गोती नाती भी यहीं मिले हैं, रिश्तेदार प्यारे मित्र प्यारे भी, जमीन जायदाद भी, और ये यहीं मिली है और यहीं बिछुड़ जाएगी।
लेकिन आप अकेले जाएंगे और आपके साथ ना शरीर होगा और न श्वासों की मालिक की पूंजी होगी, आप अकेले होंगे। कोई होगा तो आपका कर्म आपके साथ होगा, आपका कर्म आपके साथ रहेगा और कर्म के जाल से आप नहीं बच सकते। कर्मों की रेखा से कोई नहीं बचा है। कर्मा की रेखा टारी ना टरे। हरिचंद राजा छत्रधारी सिर पे चवर धरे, उसने के मेहनत का तोड़ा भंगी के नीर भरे। कर्मा की रेखा टाली ना टले। सीता हरन मरन दशरथ का बन बन राम फिरे, मिर्गा ने के धरती का तोड़ा फंदे मान पड़े। कर्मा की रेखा टाली नहीं टली, किसी से भी नहीं टली है, अवतार शरीखों से भी नहीं टली है। एक आम व्यक्ति की क्या औकात है। इसलिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, कर्म की रेख पे मेख कौन मार सकता है? कर्म की रेख पे मेख संत मार सके हैं। पलटू लिखा नसीब का संत देत हैं फेर, और साच नहीं दिल आपने इसलिए लागे देर। हमें यकीन नहीं, भरोसा नहीं है, सत्य नहीं है, इसलिए देर लगती है। सतगुरु की प्रीति से कट जाए काल कलंक, नितानंद उपजय नहीं जन्म मरण की शंख। सतगुरु की प्रीति से काल के कलंक कट जाते हैं, फिर जन्म मरना तो दूर रहा, शंका भी पैदा नहीं होती है। अगर प्रीत सच्ची है, हृदय में भाव है, लगाव है, रोज विनती प्रार्थना अरदास करते हैं, क्योंकि ईर्ष्या द्वेष में रहने वाला जीव फिर आगे भोगे योनियों में, कुकुर सुकर योनियों में, ईर्ष्या द्वेष में ही काऊ काऊ करके अपने जीवन को खोता रहता है। कभी भी सचेत होकर के मालिक के नाम की बंदगी सिमरण नहीं करता है। लाल को भूल धूल में चित दिया। लाल वो पीव वो परमात्मा को भूल के नासवान चीज जो मिटने वाली है उसमें चित दिया। नजर दौड़ा के देखना, ऐसी कौन सी वस्तु है हमारे पास जो नहीं मिटेगी। जहां जहां आपकी नजर जाएगी सब मिटने वाला है, सब समाप्त होगा। स्वामी नित्यानंद दयाल अपनी वाणी में फरमाते हैं, क्या कहते हैं गुरुदेव?
कि बड़े बड़े राजा, बड़े बड़े महाराजा सब समाप्त हो गए हैं, जमीन आसमान भी एक दिन समाप्त हो जाएगा। तो प्रिय बंधु, आप नजर दौड़ा के देखिए आपके पास क्या है जो आपका है। अविनाशी को छोड़ के और नासवान की आस में लगे हैं। नासवान की आस में अविनाशी को छोड़ दिया, जो समाप्त होगा उसकी आस में, जिसका विनाश नहीं हो सकता है उसको छोड़ दिया है। लाल को भूल धूल में चित दिया, फिर एक कंगाल अंदर खजाना, भीतर में पीव भीतर परमात्मा, और बाहर चिल्ला रहा मैं मर गया, मैं मर गया। कोई पूछे कौन मरा, बोले मैं। कौन? मेहर सिंह, शेर सिंह, ये नाम। इसके भीतर वो कौन है? ये जो शरीर से भी पार चेतन आत्मा है आप, उस आत्म राम को जानिए। लेकिन आत्म राम को जाने बगैर ही सारा जीवन को गंवा के जा रहे हैं। पता ही नहीं कौन है। नाम दुनिया ने दिया, नामकरण हो गया। बेनामी पैदा हुआ था और नाम लेके मर गया। पैदा हुआ कोई नाम नहीं, और दुनिया ने नाम भी दिया, वो भी नहीं बच पाए। कौन मर गया? फलाना मर गया। कभी ये नहीं कहा को फलाना पैदा हो गया, कभी कहा है किसी ने? नहीं कहा ना। कोई बच्चा पैदा होता है, कोई कहता है फलाना पैदा हो गया, नहीं, बच्चा हुआ है बस। और मर कौन गया? फलाना मर गया। जो जी नाम मरा है, जो आपने दिया था, आपने थोपा था, और पैदा बेनामी हुआ था। लेकिन इस धोखे में अपनी पूंजी को गंवा रहे हैं। नासवान की आस में अविनाशी को गंवा रहे हैं। चेतन आत्मा परमात्मा, हमें अपना ही रूप की पहचान नहीं है। कौन है ये बोलनहार? कहाँ जाएगा शरीर से पार? ये कर्मों के लिबास में बंधा हुआ आत्मा है, अजर है, अमर है, अविनाशी है, लेकिन मल विक्षेप के आवरण में आ गई। आत्म आई विषय में टूट गया वो तार, अपना निज रूप भूल गए। आत्मा विषय में आ गई और कर्म के बंधन में बंध गई। इस कर्म के बंधन से आप चाहते हैं मुक्त होना, तो गुरुदेव कहते हैं बंदगी किया करो, सिमरन किया करो, खोल दे द्वार भंडार भारी पड़ा, भीतर का दरवाजा को खोल दो। आपके पास दौलत ही दौलत है, आनंद ही आनंद है, आपके पास सुख ही सुख है।
इसलिए तो जिन खोजा तिन पाया, गहरे पानी बैठ। जिन खोजा है उन्होंने पाया है जो अपने गहरे में बैठा है। जो भटकते रहे बाहर बाहर बाहर, वो एक दिन बौखलाहट, चिड़चिड़ापन, गुस्सा, द्वेष, छल, इन्हीं में सारा जीवन बीत जाता है। बीती बहुत रही थोड़ी सी, बहुत थोड़ी रह गई, और एक दिन समाप्त हो जाएगी सांसों की पूंजी। एक दिन पंछी तो उड़ जाएगा। और ध्यान रहे, आपका कर्म का हिसाब भी फिर आपको देना पड़ेगा। इसलिए गुरुदेव कहते हैं, खोल दे द्वार भंडार भारी पड़ा, साच को समझ मूर्ख दीवाना। ए दुनिया के दीवाने, ए मूर्ख, तू सच को जान, सच को समझ। हिरस हवा नुकसान है जीवन में अपने जीवन को गंवा रहा है, ये बड़ा नुकसान है जीव का। और ईर्ष्या में, द्वेष में, छल में, कपट में, हिरस हवा में अपने जीवन को घड़ी घड़ी काया घटे टेर कहे घड़ियाल, बीते भरिया तंत की सुमर गोपाल गोपाल। ये तंत का मौका बीत जाएगा, फिर आपका जमपुरी में डेरा होगा। और जमपुरी में क्या हाल होगा पता है? जमपुरी का हाल की जिक्र करते हैं गुरुदेव। नरक के कुंड जहां अग्नि ददकै खड़ी, राम की भक्ति बिन वहां बसेरा। जहां नरक के कुंड है अग्नि धधक रही है। नरक के कुंड जहां अग्नि दधकै खड़ी, राम की भक्ति बिन वहां बसेरा। मालिक की भक्ति के बिना इस जीव का वहां बासा होगा जो अग्नि दधक रही है। और फिर वह कैसे करेंगे? फिर आगे गुरुदेव कहते, ऊपर पा लटकाए ओधा किया, ऊपर पा सिर नीचे लटका देंगे। ऊपर पा लटका ओधा किया, पड़ा पड़ा पछताए, कछु हो नहीं आवे। फिर रोता है, फिर चिल्लाता है, बचाओ बचाओ, कछु हो नहीं आवे, कुछ हो नहीं सकता। क्यों? जब वक्त था, मालिक ने पूंजी दी थी मानव जीवन की, उस पूंजी को तो बेकार में खो दिया, धोखे धोखे में खो दिया। मैं कमा रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मैं बलवान, मैं धनवान, मैं रूपवान। प्रिय बंधुओं, इस दुनिया में एक से एक धनवान हुए, एक से एक बलवान हुए, एक से एक रूपवान हुए, लेकिन मिट्टी में मिल गए, खबर भी नहीं है।
खबर भी नहीं है। इस काया का गर्व ना करिए, क्या सावल क्या गोरा रे, बिना भक्ति तन काम नहीं आवे, कोटिक सुगंध चुबोरा रे। बिन भक्ति ये शरीर काम नहीं आएगा। और क्या दशा होगी आपकी। गुरुदेव कहते हैं, नरक के बीच जहाँ अग्नि दद के खड़ी, राम की भक्ति बिन वहां बसेरा, ऊपर पा लटकाए औंधा किया, पड़ा पड़ा पछतावे कछु हो नहीं आवे। फिर वहां पछताएगा, फिर रोएगा, फिर बात नहीं बनेगी। इसलिए संत कहें, भाई गए बखत का काम ना आवे तेरा रोना, भाई अंत समय का, भाई गए बखत का काम ना आवे, भाई अंत समय का, अंत समय का रोना काम नहीं आएगा, गए वक्त का काम नहीं आएगा रोना। अगर बच्चा पूरे साल तैयारी ना करे, पढ़े नहीं और पेपर में बैठ कर रोने लग जाए कि याद हो जाएंगे? बताइए, याद हो जाएंगे? नहीं हो जाएंगे। और फिर रोए, मेरे से धोखा हो गया, मैं लुट गया, मैं बर्बाद हो गया। ना भाई, फिर तो व्यर्था दोष लगा रहा है, कह रहा है नहीं नहीं मुझे टाइम नहीं मिला, मालिक ने मौका ही नहीं दिया है। अरे परमपिता परमात्मा ने आपको मानव जीवन दिया, जिस जीवन के लिए देवी देवता पीर पैगंबर तरसते हैं। बड़े भाग मानव तन पावा, देव दुर्लभ शिव ग्रंथन गावा। के बड़े भाग्य हैं कि आपको मानव जीवन मिला है, और मानव जीवन पाके आपने किया क्या है? वही द्वेष, वही बेईमानियां, वही ठगी की है, वही धोखा, वो निंदा, वो चुगली, सारा जीवन तो ऐसे ही खो रहा है। फिर गुरुदेव कहते हैं, पहल से चेत राह खोटी ना कर। बचना चाहते हैं तो पहल से चेत राह खोटी ना कर, पर चेतता नहीं है। बदी ही बदी तुझको सुहावे, वह निंदा में द्वेष में लगा रहे, कितना समझा ले माने नहीं। नानक साहब कहें, स्वान पूछ बहो न सुधी कोट जतन में कीनो। नानक साहब क्या कहते हैं? श्वान पूछ बहु न सुधी कोट जतन में कीनो, कुत्ते की पूंछ सीधी ना हो, मैंने करोड़ जतन कर लिया।
हमारी आदत भी वही है कि हमारी आदत से लाचार है, न माने नहीं, समझे में नहीं आवे। फिर क्या कहते हैं, पहल से चेत कर राह खोटी न कर, बदी बदी तुझको स्वभाव है। चलन की बात दिन रात ना बोलनी, घड़ी घड़ी दिन निकटावे। घड़ी घड़ी दिन निकट आ रहा है, नजदीक आ रहा है। पल पल आयु घटे नर तेरी, जूं दीपक में तेला है। बुझे जोत तन भवन अंधेरा, क्यों इतने पर फैला है। हरि नाम बिना मन मैला है। ये मैल मालिक के नाम के बिना नहीं जाएगा। कितना ही जमीन जायदाद दौलत इकट्ठी कर लो, एक दिन रोना तो पड़ेगा। इसलिए बचना चाहते हो तो नेकी कर, माता पिता की, सास ससुर की सेवा कर, गुरु दरबार में हाजरी लगा, विनती कर, प्रार्थना कर, अरदास कर, स्वामी नित्यानंद दयाल अब के पार लगाओ। क्योंकि अब के बात नहीं बनी फिर कदे नहीं बनेगी। कबीर साहब भी कहते हैं, अब तिरने का दाव समझ मन बावरे, अब तिरने का दाव है, ऐ मेरे मन समझ, क्योंकि ये मौका है, अब का चूक गए फिर रोना ही रोना है। क्या कहते हैं गुरुदेव, घड़ी घड़ी निकट आ रहा है। भाई घड़ी घड़ी दिन निकट आवे, पर आप जाने नहीं कया माने नहीं, पीव को विसार दिल कहाँ लावे। यो आप तो जानता नहीं और दूसरा की माने नहीं। वो एक घटना है, घर में जवान बेटी हुई, पिता ने चिंता हुई बेटी की शादी करनी है, तो बेटी कहने लगी पिताजी बात सुनो, मेरी शादी करनी है तो उस घर में करिए जिसमें 100 गुण हो, उस लड़के से शादी करूंगी मैं। पुराना टाइम था, पिताजी घूमता रहा, कहीं भी 100 गुण वाला नहीं मिला। एक जगह बड़ी दूर मिला एक लड़का जिसमें 98 गुण थे। वो घर आ गया, बेटी लड़का मिला है 100 गुण वाला तो कहीं नहीं मिला, पर एक लड़का मिला है जिसमें 98 गुण है। नहीं बोला ठीक है पिताजी मैं शादी कर लूँगी, पर मुझे ये पता होना चाहिए उसमें 2 गुण कौन से नहीं। तो वो गया, पूछा बेटा आप में 2 गुण कौन से नहीं है? नहीं जी मैं आप कुछ जानता नहीं, दूसरा की मानता नहीं, ये 2 गुण नहीं और सारे गुण है। आप कुछ जानता नहीं और दूसरा की मानता नहीं। नहीं बोला ये 2 गुण नहीं और तो सारी मौज रखस।
तो वही गुरुदेव कहते हैं, आप जाने नहीं कया माने नहीं, पीव को विसार दिल कहाँ लावे। ये आपको जाने नहीं और संत बार बार समझावे और उनकी मानने को नहीं। पीव को विसार परमात्मा को छोड़ के दिल कहाँ लगाता है। इसलिए सदगुरु कहते हैं भाई विचार करो, ये अवसर तेरे पास जो मिला है ना मानव जीवन का, ये फेर नहीं मिलन का है। इसलिए सदगुरु नाम की कमाई करो, अनंत जन्मों के दोष कट जाएंगे। अगर आपके भीतर प्रीत सच्ची हो गई, मोहब्बत सच्ची हो गई, एक लगाव सच्चा हो गया भाव, अगर रोज विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, अरदास करते हैं, सिमरन गुरु महाराज जी से करते हैं कि गुरुदेव शरण आए सब की बनी, मेरी भी बनाई हो। शरण आए सबकी बनी, मेरी भी बनाइयो। अरदास करते हैं बार बार, हे गुरुदेव मेरी भी बनाइयो। समस्या क्या है, हम सिर्फ गाने तक सीमित रखते हैं, सिर्फ गाने तक सीमित रखते हैं। इसको भीतर में उतारें और सिदक लगे, बेचैनी हो, अरदास करें कि कब उस मालिक का, कब उस पीव का दर्शन होगा, जिसके मिले सब सुख होए, जिसके दर्शन से पाप कटते हैं, जिसके मिले काग से हंस होता है। और ऐसे गुरुदेव स्वामी नित्यानंद दयाल की शरण में सोच के देखो कितनी ऊंचे भाग होंगे। हम सब वहां बैठे हैं, बशर्ते हम अपनी होशियारी नहीं छोड़ते, अपनी चाल नहीं छोड़ा, इसलिए हम दुखी हैं। जिन्होंने गुरु के शब्द को माना, गुरु के वचन को माना और उसके ऊपर रुक गया, उसका उद्धार हुआ, उसका कल्याण हुआ। लेकिन समस्या क्या है, हम अपने तरीके से मनाना चाहते हैं, तरीका हमारा, अपनी चाल कबू ना। और हमने मांगना भी क्या आता है। बड़े बड़े संत तो ये कहते हैं, अपने सतगुरु से विनती करते हैं कि मुझे मांगना भी नहीं आता है, आप कृपा करो। और हम अपनी मांग ज़्यादा रखते हैं, मेरी मान लो, बस मेरी मान लो। एक बहन बार बार प्रार्थना कर रही थी, कहने लगी महाराज जी मैंने घने दिन हो गए व्रत भी, ये भी व्रत करूं, वे भी व्रत करूं, व्रतों की कथा शुरू कर दी। मैंने कहा हाँ ठीक है बताइए ना, मुझे तो कभी दर्शन नहीं होते हैं।
मैंने कहा ठीक है, आप व्रत करते हैं, कितने सदस्य हो घर में? बोला जी हम तो न्यारे हो रहे हैं, दो ही जने रहते हैं। किससे न्यारे हो गए भाई? बोले सास ससुर से न्यारे हो गए थे हम तो। अच्छा, और फिर सास ससुर की सेवा कौन करता है? नहीं जी वो अलग रहते हैं, हम अलग रहते हैं। अच्छा, और फिर भाई और भाई नहीं है उनके, देवर जेठानी आपको? नहीं नहीं, अकेला ही था। अरे भले व्यक्ति, अकेला बेटा था, आते ही आपने न्यारा कर दिया। आप व्रत करो सो, तीर्थ पे जाओ सो, दान करो सो, परमात्मा तो मिलन की बाट देखो सो। ये व्रत, ये चर्त, ये नियम, ये पूजा, ये पाठ तेरे काम नहीं आएगी, क्योंकि आपके भीतर में दया ही नहीं है, शील नहीं, संतोष नहीं, आपके भीतर प्रेम ही नहीं है। आप एक सास ससुर की आदर नहीं कर सकते, परमात्मा को कैसे पाओगे? जी मुझे तो दर्शन नहीं होते। दर्शन उनको किवाड़ खोले दर्शन हो गए, नहीं थोड़ी होते हैं। उस पीव को पाने के लिए हृदय में प्रेम चाहिए, भाव चाहिए, चाव चाहिए, निर्मलता चाहिए, निष्कपट चाहिए। और जब तक हृदय में कपट है तब तक दर्शन कैसे होंगे? महाराज जी कहते हैं कपटी को दर्शन नहीं, इत उत भटके खाए। कहीं भी भटकता रहता है, कभी मंदिर में, कभी पूजा में, कभी जप में, कभी तप में, कभी तीर्थों में, कभी ध्यान में, उसको दर्शन नहीं होंगे। चित्त कपटी को दर्शन नहीं हो सकते। अपना चित्त का कपट को बिडारिए, अपने हृदय को विराट बनाइए, आप सेवा करिए, आपका एक पुकार भी उस तक पहुंच जाएगी और आपका जीवन सार्थक हो जाएगा, आपका बेड़ा पार हो जाएगा, आपका जीवन निहाल हो जाएगा। पर लेकिन बातों से नहीं। आप कितने वेद शास्त्र ग्रंथ कितने याद करो, चाहे कंठस्थ याद हो, इन बातों से कुछ नहीं होने वाला अगर आपके हृदय में प्रेम ही नहीं, आपके हृदय में प्रीत नहीं, आपके हृदय में भाव नहीं, आपके हृदय में लगाव नहीं, तो कैसे मिलन होगा तेरा। इसलिए आप हृदय में शील, क्षमा, संतोष धारण करिए। माता पिता, सास ससुर, जरूरतमंद, पीड़ित की सेवा करिए। ध्यान रहे वह सेवा आपके काम आवेगी। ध्यान रहे, जैसे छत पे जाने के लिए एक एक स्टेप, एक एक सीढ़ी सहायक होती है छत पे जाने के लिए, ऐसे ही सेवा, सिमरन, बंदगी, तो आप वो सहायक है, वो सहायक है छत पर जाने के लिए। और आप स्टेप टू स्टेप चलेंगे तो एक दिन छत आ जाएगी, और आप छलांग मार के चलोगे तो ऊपर जाने के बजाय नीचे पहुंच जाओगे छोड़ के। इसीलिए सदगुरु की प्यारी सत्संग जी, सेवा सिमरन संस्कार वही है, क्योंकि तेरा कर्म तेरे आगे आएगा। और एक बार विचार ये भी कर लेना, चलो ठीक है, आप तो मैंने कहा भाई मेरी बहन आप कितनी बार आए हो आश्रम में? जी मैं आती रहती हूँ। अच्छा ठीक, आते रहते हो, साल में 2 चक्कर मेरे पक्के हैं। मैंने कहा 2 चक्कर ही मारते हैं, दर्शन भी करते हैं? नहीं बोले हाँ दर्शन करते हैं। चलो ठीक है। तो मैंने कहा आपके कितने बेटे हैं? जी एक बेटा है। अच्छा माँ एक बेटा है। और जब उसकी शादी हो गई होगी और वो भी ऐसे न्यारा हो गया जैसे आप न्यारे हुए, बोले ऐसे कैसे हो जाएगा, ऐसे कैसे हो जाएगा? फिर मैं आप कैसे हो गए? बोला वो कड़ू स्वभाव के। माँ बस अमृत परमात्मा ने आपके ही बांध रखा है। ये समस्या है हमारे समाज में और परिवार में। सदगुरु की प्यारी सासक जी, बाट देखा मालिक ते मिलन की, और व्यवहार हमारा जीरो, तो ऐसे नहीं बात बनेगी। मैं ये सत्संग बात सुनिए, ये पहली सीढ़ी की बात कर रहा हूँ। जिसका पहला कदम उठ गया आखिरी कदम उठेगा, मैं गारंटी लेता हूँ, पहुंचेगा परमधाम को। और जिसका पहला कदम नहीं उठा आखिरी भी नहीं उठ सकता। हम जिम्मेवार हैं इस बात के। हमारा काम क्या है? विनती करना, प्रार्थना करना, सेवा करना, आगे काम करना उसका है। राम सुनो या मत सुनो, मो बिरहन के बैन, दर्श आस में लाग रहे। सुनो, लगे रहो, फिर उसका काम है संवारना। और ध्यान रहे, गुरुदेव के घर में देर हो सकती, अंधेर नहीं हो सकता है। देर स्वाभाविक हमारे कर्मों के अनुसार, लेकिन अंधेर कभी नहीं हो सकता। इसलिए सदगुरु परम पूज्य गुरुदेव स्वामी नित्यानंद दयाल की पवित्र भूमि पे पूर्णिमा के दिन आप सत्संग में बैठे।
आज संकल्प लें, नित हाजिरी लगानी है, मन से तन से, जब फुर्सत मिल जाए उस भाव से आना केवल दर्शन करने के। नहीं पूर्णिमा उसी दिन नहीं, केवल ऐसा अटैचमेंट बनाए, नहीं आज तो मन नहीं लगता, गुरु घर में जाना है स्वामी नित्यानंद दयाल के दर्शन करने। इतना जब भाव आपका नाभि, इतना जब प्रेम होगा तो आप आके बैठेंगे शांत चित्त होकर, आपका मन भी लगेगा और फिर आपके अंदर शील समा संतोष की शक्ति पैदा होगी, आप माता पिता की सेवा भी करेंगे। और जब ऐसा सब होगा तो गुरुदेव आपकी बिगड़ी भी संवार देंगे। कौन चीज जो गुरुदेव नहीं संवार सकते, आपकी बिगड़ी भी संवार देंगे। अरदास करिए, मेरे सतगुरु प्यारे बिगड़ी संवार दे, मेरे सतगुरु कर्मां दे मारे दर्द पुकार दे, कर्मा के मां दे, मेरे सतगुरु प्यारे, मेरे सतगुरु प्यारे, कर्मा के मारे, कर्मा के मारे दर्द पुकार दे। कर्मा के मारे हो यहाँ तेरे दर तो पुकार रहे हैं गुरुदेव, मेरी बिगड़ी संवार दे। ध्यान रहे, जिन जिन पुकारे हृदय से उसके कारज सरे हैं। जिन्हें पुकारे है, आत्मिक लगाव जिन्होंने बनाया है। और ध्यान दे, आप प्रेम के नाते से परमात्मा को पा सकते हैं। रोज रोज अरदास करें। बोल सतगुरुदेव महाराज।